Hello guys, welcome to the channel RB fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनबीए का जो मैच होने वाला है UTA Jazz versus Houston Rockets के बीच में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले लास्ट मैच की विनिंग क्या कुछ रही थी आप देख सकते हैं यहाँ पर। कल भी यहाँ पर तीन एनबीए मैच थे और तीनों एनबीए मैच हमारे लिए बढ़िया गए। ये फर्स्ट एनबीए मैच था, उसी के साथ साथ जो सेकेंड एनबीए मैच था ये भी अच्छा खासा गया था। बाकी अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो चेक करना, सब्सक्राइब किया नहीं, अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। उसी के साथ साथ फाइनल टीम के लिए आप हमारे telegram चैनल से ज्वाइन हो सकते हो। telegram चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। अगर लिंक वर्क नहीं करती हो तो telegram पर सर्च करना at the rate R P fantasy seven. अगर इन दोनों टीम की अगर बात करूँ तो UTA Jazz और उसे उसी के साथ साथ यहाँ पर होस्टन की बात करूँ तो होस्टन अपने लास्ट के तेरह चौदह मैचेस यहाँ पर और लॉस होके आ रही है और होस्टन का हाल बहुत बेहाल है। और उसी के साथ साथ UTA Jazz की अगर बात करूँ तो UTA Jazz N B A के अभी तक के सबसे कम मैच लॉस होने वाली एक टीम है, स्ट्रॉन्ग टीम है, जिनका यहाँ पर बेंच उसी के साथ साथ स्टार्टर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर UTA Jazz ये भी मैच यहाँ पर इजीली यहाँ पर प्रोबेबली यहाँ पर विन कर लेंगी। अगर सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर UTA Jazz की तरफ से probable starter M Colony start करेंगे पॉइंट गार्ड से, डी मिचेल यहाँ पर शूटिंग गार्ड से स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर जे इंग्लिश खेलेंगे as a bench player small forward से, और B Bogdanovic one of the best यहाँ पर स्टार्टर है फॉरवर्ड से। आरोनिल से यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जिनिंग यहाँ पर आपको एज ए बेंच प्लेयर खेलने को दिखेंगे। बाकी रूबी गोपट यहाँ से सेंटर से स्टार्ट करेंगे। उसी के साथ साथ डी फेवरस पर ध्यान रखना, जीएल में बेस्ट पिक है, एट क्रेडिट के प्लेयर है और सेंटर से खेलेंगे, अच्छे खासे पॉइंट आपको दे सकते हैं, खास करके रिबाउंड अच्छे खासे दे सकते हैं। बाकी ये UTA Jazz की तरफ से प्रोबेबल फाइव स्टार्टर। उसी के साथ साथ यहाँ पर होस्टन की तरफ से अगर बात करूँ तो जेवेल यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यस ब्राउन, उसी के साथ साथ बी मकलार, दोनों यहाँ पर बेस्ट बेंच प्लेयर। उसी के साथ साथ वी ओल्डोपिया यहाँ से स्टार्ट स्टार्ट करेंगे, उसी के साथ साथ जेटेड वी ओल्डोपिया के साथ आपको एज ए स्टार्टर देखने को मिलेंगे। वी ओल्डोपिया क्रेडिट थोड़ा सा है, क्रेडिट के हिसाब से परफॉर्मेंस नहीं, जेटेड नाइन क्रेडिट के प्लेयर है, बेस्ट पिक आपको यहाँ से मिल जाएंगे। बाकी अगर यहाँ से बात करूँ तो आपको स्मॉल फॉरवर्ड से मिल जाएंगे डिनोवा जो कि यहाँ पर आउट हो चुके है, मैच ये आज का खेल नहीं रहे। फॉरवर्ड से खेलेंगे ईगोरडन जो कि एज अ बेंच प्लेयर है, जीटीडी गेम टाइम डिसीजन है, खेलते हैं नहीं खेलते अभी कंफर्म नहीं। यहाँ से डी हाउस आपको एज अ स्टार्टर देखने को मिलेंगे, इन पर भी यहाँ पर जीटीडी और पी टकर यहाँ से आपको सेंटर से ऑलमोस्ट यहाँ पर खेलते हुए दिखेंगे। और यहाँ से सीवुड जो कि इनके यहाँ पर स्टार प्लेयर है, ये यहाँ पर आउट हो चुके हैं, ये भी यहाँ पर रिसेंटली बहुत सारे मैचेस से खेले नहीं। ये प्रोबेबल फाइव स्टार्टर यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे होस्टन की तरफ से। अगर बात करेंगे लास्ट मैच का परफॉर्मेंस क्या रहा था, सबसे पहले UTA Jazz, तो UTA Jazz की तरफ से यम कॉलोनी जे क्लार्क्स दोनों भी यहाँ पर दोनों यहाँ पर बेस्ट पिक है। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर डी मिचेल, तो यम कॉलोनी, तो यम कॉलोनी यहाँ पर लास्ट मैच खेले थे thirty five minute point guard से eighteen point two rebound two assist two six सात सात। जे क्लार्कसन आपको यहाँ पर गार्ड से खेलते हुए दिखेंगे as a bench player, last match twenty three minute खेलकर ten point five rebound two assist two six सात सात वन स्टील। और जो सेकंड मैच रहा था यहाँ पर यम कॉलोनी का परफॉर्मेंस ट्वेंटी एट मिनट खेलकर ten point three rebound eight assist two block two steal. और उसी के साथ साथ यहाँ पर जे क्लार्कसन का बेस्ट परफॉर्मेंस आया था twenty point five rebound four assist two six सात सात वन स्टील इन्होंने किया था। दोनों इंपॉर्टेंट पिक है। अगर बात करूँगा क्रेडिट तो क्रेडिट में वन यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंस है। बाकी यहाँ पर जे क्लार्कसन आपको बेस्ट पिक यहाँ से मिल जाएंगे। D Mitchell best SP choice आज के मैच के लिए।
एज अ स्टार्टर खेलेंगे प्लस यहाँ पर गार्ड से बेस्ट प्लेयर है। सबसे ज़्यादा यहाँ पर अटेम्प्ट ऑफ़ शॉट यही करते हैं और ऑफेंसिव खेलते हैं। लास्ट मैच फोर्टी टू मिनट खेलकर thirty three point eight rebound उसी के साथ साथ सिक्स असिस्ट वन स्टील जो सेकंड मैच रहा था डी मिचल का यहाँ पर थर्टी फाइव मिनट खेलकर twenty one point four rebound उसी के साथ साथ एट असिस्ट दिए थे। तो बेस्ट पिक आपको मिल जाएँगे plus best S P choice आपको मिल जाएँगे। जे इंग्लिश खेलेंगे as a bench player B Bogdanovic कैसे स्टार्ट करेंगे। और दोनों भी यहाँ पर अच्छी खासी पिक यहाँ पर फॉरवर्ड से आपको मिलेंगे, खास करके बी बॉगडाउन जो कि एज ए स्टार्टर करते हुए लास्ट मैच थर्टी फोर मिनट खेलकर एटीन पॉइंट फाइव रिबाउंड उसी के साथ साथ जे इंग्लिश ट्वेंटी फाइव मिनट खेलकर यहाँ पर sixteen point six rebound one assist और वन स्टील दिया था, जो सेकंड मैच रहा था। बी बॉगडाउन का ये भी मैच यहाँ पर बेस्ट गया था और उसी के साथ साथ जे इंग्लिश का ये मैच थोड़ा सा एवरेज गया था। बाकी दोनों में से यहाँ पर बी बॉगडाउन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, जे इंग्लिश के यहाँ पर ड्रॉप करके चले जा सकते हैं स्मॉल लीग के लिए। आरो नील्स स्टार्ट करेंगे, जीनिंग यहाँ पर एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे। अगर बात करूँगा आरो नील्स तो एज ए स्टार्टर खेलते हुए टाइम अगर अच्छा खासा मिलता है तो यहाँ पर ये असिस्ट आपको बहुत ज़्यादा देने वाले लास्ट मैच फोर्टी टू मिनट खेलकर सेवन पॉइंट टेन टेन रिबाउंड उसी के साथ साथ फाइव असिस्ट और वन स्टील किया था, जो सेकंड मैच रहा था आरो नील्स का। थर्टी थ्री मिनट खेलकर eight point three rebound two assist उसी के साथ साथ टू स्टील उन्होंने किए थे। अगर यहाँ पर बात करूँ जेनिंग की, जो जेनिंग यहाँ पर सेकंड मैच में फाइव क्रेडिट के प्लेयर है, क्रेडिट्स और आपको मिल जाएँगे। फोर्टीन मिनट खेलकर एट पॉइंट उसी के साथ साथ वन रिबाउंड और जो सेकंड मैच रहा था जेनिंग का, यहाँ पर खेले थे टेन मिनट उसी के साथ साथ फाइव पॉइंट इन्होंने यहाँ पर दिए थे। अगर यहाँ से बात करूँ तो आरोनिल्स टेन पॉइंट फाइव क्रेडिट के प्लेयर है, स्टार्ट करेंगे। टाइम अच्छा खासा मिलेगा, Jennings as a bench player खेलेंगे, टाइम इतना बेटर नहीं मिलेगा। बाकी यहाँ से रूबी गोबर्ट मिल जाएँगे, जो कि यहाँ पर आपको पंट यहाँ पर पीपी चॉइस मिल जाएँगे। गोबर्ट की अगर बात करूँ तो सेंटर से अपोनेंट वाली टीम में कोई ऐसा प्लेयर नहीं कि जो यहाँ पर गोबर्ट को यहाँ पर रोक सके सेंटर से, और गोबर्ट जो है तो यहाँ पर वे ब्लॉक और स्टील बहुत बढ़िया करते हैं। उसके साथ साथ आपको रिबाउंड अच्छे खासे देते हुए नजर आएंगे इसके आज के मैच में। डी फेवर्स पर ध्यान रखना जीएल के लिए, डी फेवर्स जीएल के लिए one of the best pick के बेंच से खेलेंगे। बाकी गोबर्ट की अगर बात करूँ तो एज ए स्टार्टर करते हुए थर्टी एट मिनट खेले थर्टी एट मिनट खेले थे last match, twelve point nine rebound four assist one block और टू स्टील उन्होंने किया था। बाकी डी फेवर की अगर बात करूँ तो फोर्टीन मिनट खेलकर four point seven rebound two assist उसी के साथ साथ एक स्टील उन्होंने किया था। जो सेकंड मैच रहा था तो रूडी गोबर थर्टी थ्री मिनट खेलकर ट्वेंटी टू पॉइंट नाइन रिबाउंड उसी के साथ साथ वन असिस्ट, मैंने कहा था ब्लॉक और स्टील बहुत बढ़िया करते हैं, आप देख सकते हैं फाइव ब्लॉक और वन स्टील उन्होंने किया था। बाकी डी फेवर्स की अगर बात करूँ तो डी फेवर्स का यहाँ पर सेकंड जो मैच था तो ये भी अच्छा खासा गया था, तो बेस्ट पिक आपको मिल जाएंगे डी फेवर्स भी यहाँ से। सेकंड मैच में आप पर फोर पॉइंट फाइव रिबाउंड उसी के साथ साथ उन्होंने दिया था एक ब्लॉक और एक स्टील। और तो ये हुई ई टी ओ की तरफ से। और उसी के साथ साथ होस्टिंग की तरफ से अगर बात करूँ तो जेवाल खेलते हैं तो बेस्ट पिक है, मस्ट है जेवाल एज ए स्टार्टर खेलेंगे, प्लस यहाँ पर ऑफेंसिव खेलेंगे। और इस टीम की तरफ से अभी के लिए स्टार स्टार प्लेयर यही है जेवाल। बाकी अगर लास्ट मैच का परफॉर्मेंस देखेंगे फोर्टी वन मिनट खेलकर thirty six point two rebound five assist उसी के साथ साथ एक ब्लॉक किया था। जो सेकंड मैच रहा था यहाँ पर भी थर्टी टू पॉइंट उसी के साथ साथ three rebound five assist one block और वन स्टील इनका आया था। तो बेस्ट पीपी चॉइस आपको मिल जाएंगे। बाकी यस ब्राउन ऐसे बेंच से खेलेंगे, बी मैकलोमार यहाँ से बेंच से खेलेंगे, दोनों का भी परफॉर्मेंस अच्छा खासा है। बाकी बी मैकलोमार के साथ आप थोड़ा सा यहाँ पर क्रेडिट से वो कर लोगे। B McLemore last match twelve point three rebound one assist one block one steal, उसी के साथ साथ अच्छा खासा परफॉर्मेंस आया था और बेस्ट पिक आपको मिल जाएंगे। यहाँ से वी ओल्डोपिया मिल जाएंगे आपको, जेटेट दोनों की यहाँ पर एज ए स्टार्टर करेंगे। लास्ट मैच का अगर परफॉर्मेंस देखेंगे, वी ओल्डोपिया खेले थे thirty four minute twenty three point four rebound nine assist one steal, credit थोड़ा सा आई। जो सेकंड मैच हुआ था यहाँ पर भी thirty three point seven rebound five assist उसी के साथ साथ टू ब्लॉक और उन्होंने किए थे टू स्टील। जीएल में ट्राई करना, स्मॉल लीग में थोड़े से यहाँ पर रिस्की है। बाकी यहाँ से अगर बात करूँ जीटेट नाइन क्रेडिट के प्लेयर है, प्लस एज ए स्टार्टर खेलेंगे। लास्ट मैच सेकंड जो मैच रहा था ट्वेल्व पॉइंट टेन रिबाउंड उसी के साथ साथ वन असिस्ट टू स्टील किए थे। और जो लास्ट रिसेंटली मैच हुआ था यहाँ पर भी सिक्सटीन पॉइंट फोर रिबाउंड उसी के साथ साथ वन असिस्ट और वन ब्लॉक इन्होंने यहाँ पर किया था। तो बेस्ट पिक मिल जाएंगे, नाइन क्रेडिट के प्लेयर है, प्लस एज ए स्टार्टर खेलेंगे यहाँ से। इगोर्डन डिनोबा यहाँ से आउट हो चुके हैं, इगोर्डन एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे। इगोर्डन पर यहाँ पर जेल में ध्यान देना, बाकी स्मॉल लीग के लिए थोड़े से यहाँ पर रिस्की है। लास्ट मैच ये इन्होंने एज ए स्टार्टर खेलते हुए seventeen point two rebound one assist दिया था। जो सेकंड मैच रहा था तो सेकंड मैच में यहाँ पर इगोर्डन जो है तो यहाँ पर खेले नहीं थे और उसी के साथ साथ लास्ट मैच में खेले थे तो एज ए स्टार्टर खेले थे। और एज ए प्रोबेबल इगोर्डन आपको आज के मैच में यहाँ पर एज ए बेंच प्लेयर खेलने को देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर इस मैच में जो है तो जेवाल यहाँ पर खेल नहीं रहे थे, इसलिए यहाँ पर इगोर्डन ने स्टार्ट किया था और इस मैच में जेवाल खेल रहे तो इगोर इगोर्डन आपको एज ए बेंच प्लेयर देखने को मिलेंगे। डी हाउस, जी टी डी, पीटेकर दोनों पे यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। लास्ट मैच का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो लास्ट मैच के परफॉर्मेंस में यहाँ पर डी हाउस जो कि लास्ट मैच का परफॉर्म लास्ट मैच खेले नहीं, उसी के साथ साथ फीटकर जो भी लास्ट मैच खेले नहीं थे सेकंड मैच में यहाँ पर फीटकर खेले थे as a starter thirty one minute खेलकर three rebound three assist one block और वन स्टील किया था। उसी के साथ साथ यहाँ पर डी हाउस वो सेकंड मैच नहीं खेले थे और जो थर्ड मैच खेले थे एज ए स्टार्टर तो इलेवन मिनट खेलकर फोर पॉइंट थ्री रिबाउंड उसी के साथ साथ पीटर की अगर बात करूँ तो थर्टी नाइन मिनट खेलकर seven point four rebound one assist और टू स्टील इन्होंने किए थे। और जो थर्ड मैच थर्ड मैच रहा था तो यहाँ पर भी पीटेकर का परफॉर्मेंस एवरेज था, बाकी यहाँ पर डी हाउस का परफॉर्मेंस दोनों का भी यहाँ पर परफॉर्मेंस एवरेज था। बाकी दोनों को आप चाहे तो यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हो, एज ए क्रेडिट से और मिल जाएंगे, प्लस यहाँ पर एज ए स्टार्टर मिल जाएंगे आपको यहाँ से। बाकी यहाँ से सीवुड तो यहाँ से आउट हो चुकी है, तो बाकी सीवुड के बारे में बताने की कोई ज़रूरत नहीं। यहाँ से आपको J Patton as a bench player खेलते हुए दिखेंगे, एवरेज प्लेयर है, बाकी नाइन क्रेडिट के प्लेयर है, जेएल में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग के लिए अवॉइड करना। अगर बात करेंगे DREAM11 टीम जेवाल जिन पर यहाँ पर जीटीडी गेम टाइम डिसीजन है, लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेयर है, यहाँ से जे क्लार्कसन बेंच से खेलेंगे, थर्टीन क्रेडिट के प्लेयर है, आप यम कॉलोनी या फिर जे क्लार्कसन दोनों में से किसी एक को पिक कर सकते हो। बाकी अभी के लिए मैं जे क्लार्कसन के साथ जा रहा हूँ, बेंच से खेलेंगे, ऑप्शन से खेलेंगे और बहुत ज़्यादा यहाँ पर पॉइंट शूट करते। डी मिचल मस्ट है, उसी के साथ साथ जे टी यहाँ से स्टार्ट करेंगे। आपको यहाँ से बी बॉगडाउन एक बेस्ट पिक आपको मिल जाएंगे, आप चाहे तो यहाँ पर जे इंग्लिश को भी पिक कर, कर सकते हो और इगोर्डन को भी पिक कर सकते हो। बाकी यहाँ से फॉरवर्ड से यहाँ पर आरोनियल्स मिल जाएंगे, उसी के साथ साथ पीटकर और डी हाउस जो कि तीनों यहाँ पर एज स्टार्ट करेंगे, उसी के साथ साथ जेनिंग यहाँ से बेंच प्लेयर खेलेंगे।
किसी को भी ले सकते हो, लेकिन अभी के लिए मुझे आर जो यहाँ पर सेफ़ लग रहे। बाकी यहाँ से रूबी गोबर्ट मस्त है वे। अभी बचते सिक्स पॉइंट फाइव क्रेडिट और सिक्स पॉइंट फाइव क्रेडिट में आपके पास यहाँ पर अवेलेबल होते हैं बी मैक्लोमार, जो कि एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे हाउस की तरफ से, और उसी के साथ साथ होस्टिंग की तरफ से B McLemore as a bench player खेलेंगे, गार्ड से खेलेंगे और अच्छे खासे पॉइंट ये भी शूट करते हैं, तो ये भी एक आपको बेटर पिक मिल जाएंगे। बाकी ऑलमोस्ट ये मेरी फाइनल टीम है, उसी के साथ साथ ये सेफ टीम है, कोई रिस्क नहीं है। बाकी अगर यहाँ पर S P P P choice की अगर बात करूँ तो नो डाउट बेस्ट यहाँ पर एस पी डी मिचल आपको मिल जाएंगे। उसी के साथ साथ पी पी के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, आप जेवाल के साथ भी जा सकते हो, खेलेंगे तो वो जेवाल बहुत बढ़िया प्लेयर है। उसी के साथ साथ आप रूबी गोबर्ट के साथ जा सकते हो, जो यहाँ पर स्टील और ब्लॉक बहुत गजब का करते हैं। अभी के लिए सेफ यहाँ पर पिक रूबी गोबर्ट ही मुझे लग रहे, जो कि यहाँ पर स्टील और ब्लॉक से आपको बहुत ज़्यादा पॉइंट देने वाले हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर रिबाउंड दे देते अच्छे खासे तो यहाँ पर बेस्ट पिक आपको मिल जाएंगे। और जेवाल की अगर बात करूँ तो इस टीम की तरफ से ऑफेंसिव का जो चार्ज है तो यहाँ पर जेवाल हैंडल करने वाले और जेवाल यहाँ पर अटेम्प्ट ऑफ शॉट बहुत ज़्यादा करेंगे, तो यहाँ पर अच्छे खासे पॉइंट आपको जेवाल यहाँ पर दे सकते हैं। बाकी थोड़ा सा यहाँ पर रिस्क लेना है तो जेवाल को यहाँ पर पीपी बना दीजिए, अगर सेफ जाना है तो रूबी गोबर्ट यहाँ पर सेफ यहाँ पर पीपी चॉइस है। फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स आने के बाद आपको telegram चैनल पर दी जाएंगी। I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा, उसी के साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। सब्सक्राइब अभी भी नहीं किया तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब का बटन दिए दबा देना। तो मिलते फाइनल टीम के साथ हमारे telegram चैनल पर।